अ, कैसे कोई जाने कि हमको cancer है? मतलब कुछ वैसे सिम्पटम दिखना शुरू हो जाता है क्या बॉडी में? और अ, कैसे खुद को ये अ, मतलब लेके जाएँ जाँच जाँच हुआ, पता चल गया कि cancer है, तब गांव घर के लोग अब ये मान लेते हैं कि अच्छा cancer हो गया तब तो ये अब जाएगा। तो इसमें कहाँ तक सच्चाई है और cancer ka ilaj कितना संभव है, इसके बारे में थोड़ा बताइए। खास करके जिन जिनका आर्थिक स्थिति ठीक-ठाक हो, तो cancer अगर उनको होता है तो वो चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी महानगर में लेके चले जाए, बड़े-बड़े अस्पतालों में लेके चले जाएँ, वहाँ ठीक हो जाए। तो क्या सच में cancer अ, लोकल कहीं पे अगर मान लीजिए पटना में हम लोग बैठे हुए हैं, तो क्या पटना में संभव है cancer ka ilaj? अ, जितना भी लक्षण बताया किसी भी cancer का, उसमें वजन कम होना अ, जो है सब में कॉमन दिख रहा है। यानी अगर वजन कम हो रहा है और बाकी उस तरह का कुछ दिख रहा है तो आप जांच कराएं जाके। तो और लंग्स cancer ka ilaj जो है कैसे संभव? Cancer एक ऐसा नाम जिसे सुनकर हम और आप जैसे लोगों का रूह कांप जाता है। कारण ये है कि cancer के बारे में बहुत सारी भ्रांतियां हैं, बहुत सारी गलतफहमियां हैं और आज इसी गलतफहमियों को दूर करने के लिए हम cancer specialist doctor Ridu Sharma के साथ हैं और इनसे जानेंगे कि cancer है क्या, कैसे फैलता है, इसे कैसे बचा जा सकता है और साथ में इसके बारे में जो भी समाज में फैली हुई गलत गलत भ्रांतियां हैं उसके बारे में थोड़ा बहुत जानेंगे ताकि लोगों के मन में जो डर बैठा हुआ है वो दूर हो जाए। तो सर सबसे पहले तो आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि cancer होता कैसे है?
आ, सबसे पहले तो हम धन्यवाद देना चाहेंगे आपको और आपके न्यूज़ चैनल को, prayas news को, कि आप इस तरह के जो गंभीर समस्या है आ, उसको आप लोगों के बीच में लेकर जा रहे हैं।
शुक्रिया सर।
Cancer आज के समय में आ, केवल हमारे प्रदेश का नहीं, पूरे दुनिया के लिए एक मेजर हेल्थ प्रॉब्लम है और हर साल पूरे दुनिया में 20 मिलियन से ज़्यादा न्यू केसेस डायग्नोज होते हैं, नए केस 20 मिलियन, और उसमें से 10 मिलियन के आसपास लोगों का डेथ हो रहा है। मतलब पूरे वर्ल्ड में 10 मिलियन से ज़्यादा cancer की वजह से हर साल डेथ हो रहा है। तो इतना बड़ा समस्या है। और हमारे देश में भी देखेंगे कि इसकी वजह से जो है कि लाखों जाने जा रही हैं। और हमारे प्रदेश में तो और ज़्यादा, खास करके बिहार में प्रॉब्लम इसलिए है कि यहाँ पे लोगों में अवेयरनेस कम है, इंफ्रास्ट्रक्चर का कमी है, एक्सपर्ट्स कम है, cancer सेंटर भी बहुत कम है।
बहुत कम है।
उसकी वजह से प्रॉब्लम होता है कि बीमारी सही समय पे डायग्नोस नहीं होता है, सही समय पे इलाज नहीं हो पाता है और उसकी वजह से उसका आउटकम जो है, रिजल्ट जो है पुअर है।
हम्म, हम्म।
वेस्टर्न कंट्री में जो है कि सेम ट्रीटमेंट होता है, लेकिन वहाँ पे एडवांटेज होता है कि जो भी पेशेंट डायग्नोस होते हैं वो अर्ली स्टेज में डायग्नोस हो जाते हैं और जब अर्ली स्टेज में सेम ट्रीटमेंट होता है तो उनका आउटकम बेटर होता है।
हम्म, हम्म। बेहतर होता है।
ठीक है, ये मेजर बेसिक इशू है।
इसमें सर ये अ, बीच में रुकना चाहेंगे, माफ़ी चाहेंगे, अ, कैसे कोई जाने कि हमको cancer है? मतलब कुछ वैसे सिम्पटम दिखना शुरू हो जाता है क्या बॉडी में? और अ, कैसे खुद को ये अ, मतलब लेके जाएं जांच घर तक? क्योंकि हमारे यहाँ बिहार में ये परिवेश है कि ज़्यादातर सर्दी बुखार वगैरह नॉर्मल कुछ होता है तो दवा लेके आए मेडिकल शॉप से और फिर उसको इग्नोर कर दिए। तो कुछ मुख्य वैसा लक्षण जिसको देख के आदमी समझ जाए कि अब हमको हॉस्पिटल जाना चाहिए।
देखिए, cancer का अधिकांश जो सिम्टम्स होते हैं या साइन सिम्टम्स हैं वो नॉन स्पेसिफिक है और इसी वजह से वो पता नहीं चलता है इनिशियल स्टेज में आ, कि किस तरह का बीमारी है।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन हाँ, फिर भी जो है कि कुछ जो है कि वैसे डेंजर साइन है, ठीक है।
हम्म, हम्म,
यदि किसी को भी वैसा पता चले तो सावधान होना है, अपने डॉक्टर से मिलना है।
हम्म,
जैसे यदि किसी के शरीर में कोई भी गांठ है, ठीक है, और ख़ास करके यदि वो पेनलेस लंप है, आ, बिना दर्द के वो गांठ है, शरीर में कहीं से खून आ रहा है, अचानक से वजन कम हो गया है, आ, कोई अल्सर है शरीर में, जख्म है, जैसे जो खैनी वगैरह खाते हैं, गुटखा खाते हैं, उनके मुंह में कोई अल्सर है वो ठीक नहीं हो रहा है, हील नहीं हो रहा है, फीवर लगातार फीवर है वो ठीक नहीं हो रहा है, या कोई भी ऐसा अनयूजुअल सिम्टम, ठीक है, जो कि यूजुअली नहीं होता है, अनयूजुअल है और वो आ, कुछ दिनों से वो ठीक नहीं हो रहा है, लंबे टाइम से, दो सप्ताह चार सप्ताह से है या कई महीनों से है और दवा लेने के बावजूद भी वो ठीक नहीं हो रहा है, तो उसको अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए, उसका कंप्लीट इवेल्युएशन होना चाहिए और यदि cancer सही समय पर डायग्नोस होता है तो उसको क्योर किया जा सकता है।
हम्म, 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 नहीं होता है। हम्म, हम्म,
दूसरा इंपॉर्टेंट इसमें होता है कि आपने डेंजर साइन के बारे में पूछा, इसके रिस्क फैक्टर क्या क्या हैं। लोग पूछते हैं कि ऐसा कौन-कौन सा आदत है या कुछ केमिकल्स हैं या उस तरह से जो खान पान में बदलाव होते हैं जिसकी वजह से cancer होता है।
हम्म, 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 हम्म,
तो रिस्क फैक्टर में आप देखें कि मोस्ट इंपॉर्टेंट जो रिस्क फैक्टर है वो तंबाकू है, टोबैको है।
हम्म,
जितने भी तरह के cancer होते हैं उसमें लगभग वन थर्ड जो है तंबाकू की वजह से हो रहा है, तंबाकू की वजह से हो रहा है।
तंबाकू की वजह से होता है।
तंबाकू आप किसी भी फॉर्म में लेते हैं वो सेफ़ नहीं है, ठीक है, चाहे वो नॉन स्मोकिंग फॉर्म जैसे च्यूएबल फॉर्म में है, गुटखा, खैनी वगैरह, या स्मोकिंग फॉर्म में जो है बीड़ी या सिगरेट वगैरह हो गया, वो सबसे cancer होता है, ठीक है, तो उससे बचने का चीज़ है।
हम्म, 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 cancer होता है।
अल्कोहल जो है कि अदर इंपॉर्टेंट रिस्क फैक्टर है।
हम्म,
हाँ, इसके अलावा दस परसेंट cancer जो होता है इन्फेक्शन की वजह से होता है, तो उसको हम लोग वैक्सीन से प्रिवेंट कर सकते हैं।
हम्म,
जैसे यदि किसी को हेपेटाइटिस का वैक्सीन नहीं लगा, हेपेटाइटिस बी का, तो उनको वैक्सीन लेना चाहिए, ठीक है, इसलिए हेपेटाइटिस।
हम्म। अगला सवाल सर इसी से संबंधित होगा कि जांच हुआ, पता चल गया कि cancer है, तब गांव घर के लोग अब ये मान लेते हैं कि अच्छा cancer हो गया तब तो ये अब जाएगा। तो इसमें कहाँ तक सच्चाई है और cancer ka ilaj कितना संभव है, इसके बारे में थोड़ा बताइए सर।
देखिए, cancer को यदि सही समय पे ट्रीट किया जाए तो cancer क्योर हो जाता है, ठीक है।
हम्म, हम्म,
आप अपने आसपास में भी आप पता करेंगे, ठीक है, वहाँ के हर गांव-गांव में मेरा कोई ना कोई पेशेंट है जो कि क्योर हो गया है, ठीक है।
हम्म, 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 हम्म,
सो cancer का क्योर अब संभव है हर गांव में, चाहे वो जहाँ भी ट्रीटमेंट कराएं, उस तरह के पेशेंट हैं जिन्होंने cancer को मात दिया है या उनका cancer ठीक हो गया है, जड़ से ख़त्म हो गया है।
हम्म, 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 हम्म,
तो cancer जो है कि अब क्यूरेबल बीमारी है यदि अर्ली स्टेज में पता चल जाए। इवन यदि एडवांस स्टेज में भी cancer का पता चलता है तभी आपको बहुत सारा दवा अवेलेबल है, जैसे कि पेशेंट का क्वालिटी ऑफ लाइफ ठीक हो सकता है, उसका सर्वाइवल जो है कि बढ़ता है और सजग रहने का ज़रूरत है, ठीक है।
हम्म, हम्म, हम्म,
Cancer यदि किसी को डायग्नोज भी होगा तो उसे डरने का ज़रूरत नहीं है, बल्कि बल्कि उससे कि लड़ने का ज़रूरत है।
हम्म, हम्म, लड़ने की जरूरत।
या कोई भी समस्या यदि आती है तो समस्या का आपको देखना है कि सोल्यूशन क्या है।
हम्म,
लेकिन cancer में इंपॉर्टेंट चीज़ ये होता है कि cancer का एक तो एक राइट डायग्नोसिस, ठीक है, राइट ट्रीटमेंट हो, और सबसे इम्पोर्टेंट होता है कि राइट टाइम पर हो, ठीक है।
हम्म, हम्म, हम्म।
प्रॉब्लम होता है यही कि हम लोग बड़ा बड़ा सेंटर में जाते हैं और वहाँ पे आपको सर्जरी का डेट तीन महीना के बाद, छः महीना के बाद मिलता है, और उसमें प्रॉब्लम होता है कि जो बीमारी आज क्यूरेबल है वो तीन महीने के बाद क्यूरेबल नहीं होगा, एडवांस स्टेज में पहुँच जाता है।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म, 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 हम्म।
तो यदि सही समय पे डायग्नोसिस हो, सही डायग्नोसिस हो और सही समय पे इलाज हो तो क्योर हो सकता है।
एक ये लोगों के मन में रहता है कि अगर खास करके जिन जिनका आर्थिक स्थिति ठीक ठाक हो, तो कैंसर अगर उनको होता है तो वो चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी महानगर में लेके चले जाए, बड़े-बड़े अस्पतालों में लेके चले जाए, वहाँ ठीक हो जाए। तो क्या सच में कैंसर अ, लोकल कहीं पे अगर मान लीजिए पटना में हम लोग बैठे हुए हैं, तो क्या पटना में संभव है cancer ka ilaj?
देखिए, जो इलाज पटना में है कैंसर का, वही जो है वो दूसरी जगह भी होगा, ठीक है। अमेरिका में भी वही इलाज है, ठीक है।
हम्म, हम्म, हम्म,
आ, उसमें जो है कि कोई डाउट भी नहीं है, ठीक है, सेम प्रोटोकॉल बेस्ड ट्रीटमेंट है। आ, सबसे इम्पोर्टेंट जो होता है, जो मैंने आपको बताया कि ट्रीटमेंट होना चाहिए राइट टाइम पे, ठीक है, right diagnosis, right treatment at the right time.
हम्म, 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 हम्म,
सही समय पे यदि आपका इलाज चाहे पटना में हो या अमेरिका में हो, बीमारी क्योर हो सकता है।
हम्म, हम्म,
यदि आपका एडवांस स्टेज में यदि आपका बीमारी चला गया तो आप कहीं भी जाएँ फिर वो क्योर नहीं होगा, ठीक है।
एक और सवाल सर ये कि लोगों के मन में चलता है कि कैंसर फैलता कैसे है? क्या कैंसर संक्रमण वाला बीमारी है? कैंसर कैसे फैलता है?
नहीं नहीं, कैन देखिए कैंसर जो है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ है, वो एक आदमी से दूसरे आदमी में नहीं फैलता है, ठीक है।
हम्म,
जैसे कि ब्लड प्रेशर है, शुगर है, है ना, कार्डियक जो डिजीज़ है, ये सब नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ है, वो एक आदमी से दूसरे आदमी नहीं फैलता।
हम्म, हम्म, नहीं फैलता।
लेकिन हाँ, यदि किसी को कैंसर हुआ है तब वो होता है कि उसमें खून के थ्रू, लिम्फेटिक सिस्टम के थ्रू शरीर में एक हिस्से से दूसरे हिस्से में फैल सकता है।
हम्म, हम्म। दूसरे यानी एक ही शरीर में फैल सकता है, वो बाहर नहीं।
हाँ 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 हाँ, दूसरे आदमी को नहीं होता है।
अब बात करेंगे, चूंकि नवंबर का महीना है और लंग्स कैंसर के लिए अवेयरनेस का ये महीना कहा जाता है, अगर मैं सही हूँ तो, तो लंग्स कैंसर को कैसे पहचानें और इसका इलाज क्या-क्या है, पहले इसके बारे में थोड़ा जानकारी।
लंग कैंसर जो है कि आप देखेंगे कि most common cause of cancer related death है, ठीक है, ऑल ओवर वर्ल्ड।
हम्म, हम्म,
और हर साल पूरे दुनिया में आप देखेंगे कि लगभग जो है बीस लाख के आसपास जो है कैंसर के, इस लंग कैंसर केसेस डायग्नोज हो रहे हैं, टू पॉइंट टू मिलियन के आसपास, और उसमें से one point seven million death हो रहा है लंग कैंसर की वजह से।
हम्म, हम्म,
अभी रिसेंटली आप देखेंगे कि लंग कैंसर का इंसिडेंस कम हो रहा है, पहले से कम हो रहा है, क्योंकि स्मोकिंग वगैरह ये सब भी लोग धीरे धीरे छोड़ रहे हैं, अवेयरनेस जो है कि आ रहा है, लेकिन फिर भी एक मेजर हेल्थ इशूज है।
अवेयरनेस फैला, हाँ।
तो यदि किसी को खांसी है काफ़ी लंबे टाइम से, स्मोकिंग का हिस्ट्री है, सो उनको इवेल्युएशन कराना चाहिए, अपना सीटी स्कैन वगैरह करा के देखना चाहिए।
हम्म, हम्म,
यदि लंग कैंसर सही समय पर डायग्नोस हो तो वो भी क्योर हो सकता है। दूसरा, अब उसमें बहुत सारा नया नया दवा आ गया है, टारगेटेड थेरापी है, इम्यूनोथेरापी है, जिससे भी सर्वाइवल बढ़ा है।
हम्म, हम्म,
लेकिन अभी भी हम लोग लंग कैंसर यदि एडवांस स्टेज में हो तो एक बहुत ही बड़ा मतलब इशू है, समस्या है पेशेंट के लिए। या ट्रीटमेंट भी यदि हो तो यदि एडवांस स्टेज में डायग्नोस होता है तो ट्रीटमेंट भी ज़्यादा कॉस्टली होता है। अर्लियर
इसका, इसका कोई प्रारंभिक लक्षण जो मतलब लोग पहचान जाए?
हाँ, लक्षण वही है कि इसमें खांसी होता है, कफ होता है, मोस्ट कॉमन सिम्टम।
हम्म,
खांसी के साथ ब्लड आ सकता है, वेट लॉस होता है, सांस लेने में तकलीफ हो सकती है, यह सब जो है लंग कैंसर का लक्षण है, वजन कम होना।
हम्म, हम्म। यानी आपने जितना भी लक्षण बताया किसी भी cancer का, उसमें वज़न कम होना जो है सब में कॉमन दिख रहा है।
हाँ, कॉमन कॉमन।
यानी अगर वज़न कम हो रहा है और बाकी उस तरह का कुछ दिख रहा है तो आप जांच कराएं जाके।
हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ।
तो और लंग्स cancer ka ilaj जो है कैसे संभव है? और
हाँ देखिए, लंग cancer यदि अर्ली स्टेज में डायग्नोस होता है तो उसमें सर्जरी का एक ऑप्शन है, सर्जिकली उसको रिमूव किया जा सकता है।
हम्म, हम्म,
कुछ केसेस में रेडिएशन का ज़रूरत होता है।
हम्म,
अधिकांश cancer पेशेंट को जो लंग cancer है उनको कीमोथेरेपी का ज़रूरत होता है। यदि रिसेप्टर पॉजिटिव है, जैसे एडिनोकार्सिनोमा, ई जी एफ आर का रिसेप्टर पॉजिटिव है एडवांस स्टेज में, तो उसको टारगेटेड थेरेपी वगैरह दिया जाता है, एर्लोटिनिब या बहुत सारा दवा है, क्रिज़ोटिनिब।
हम्म,
अब अब तो इसमें आपका इसका इम्यूनोथेरेपी का भी रोल है।
हम्म, हम्म,
तो हमारे पास कुछ ऐसे भी पेशेंट हैं जो कि स्टेज फोर में हैं और इम्यूनोथेरेपी लेने की वजह से सालों साल से चल रहे हैं, ठीक है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो बहुत सारा एडवांसमेंट हुआ है। तो इम्यूनोथेरेपी अभी लंग cancer के लिए लेटेस्ट ट्रीटमेंट है।
अच्छा, एक सर सवाल ये है कि cancer के इलाज के लिए सब लोग ये समझते हैं कि केमोथेरेपी होगा, उससे शरीर बर्बाद हो जाता है, शरीर में बहुत सारी प्रॉब्लम आती है, साइड इफ़ेक्ट इसका होता है। उसको कैसे जो है आप लोगों के बीच में रखिएगा कि क्या का होता है और शरीर पर उससे क्या इफ़ेक्ट पड़ता है, और क्या सभी cancer के इलाज में कीमोथेरेपी की ज़रूरत होती है?
हाँ देखिए, cancer में जो हम लोग दवा यूज़ करते हैं वो कीमोथेरापी उसको कहते हैं, बट कीमोथेरापी हर cancer के लिए अलग अलग होता है, ठीक है।
हम्म, हम्म, हम्म,
कीमोथेरापी एक तरह से एक ग्रुप ऑफ ड्रग्स है, जैसे एंटीबायोटिक अलग अलग होते हैं, उसी तरह कीमोथेरापी भी अलग अलग होते हैं, सबका अलग अलग साइड इफ़ेक्ट्स होता है, ठीक है।
हम्म, हम्म, हम्म,
और साइड इफ़ेक्ट्स ऐसा नहीं होता कि जो कि मैनेजेबल नहीं है, ठीक है।
हम्म, हम्म,
आ, जब भी हम लोग दवा देते हैं किसी भी बीमारी में तो देखते हैं कि उसे नुकसान कितना हो रहा है, उसे बेनिफिट कितना हो रहा है, तो बेनिफिट उससे ज़्यादा होता है, इसलिए वो दवा दिया जाता है।
हम्म, वो दवा दिया जाता है।
हाँ, और जो भी साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जब तक दवा चल रहा होता है उसी समय तक होता है, और दवा वगैरह भी इसलिए भी दवा दिया जाता है, उसमें सपोर्टिव केयर का भी दवा होता है, जिससे उसका साइड इफ़ेक्ट कम हो, तो उससे डरने का कोई ज़रूरत नहीं है ना, उतना घबराने घबराने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा, cancer में भी मिथ है कि यदि बायोप्सी होगा या इंसीजन लग जाएगा तो बीमारी बढ़ेगी, ये भी मिथ है।
हम्म, बढ़ जाएगा बिल्कुल।
हाँ, ये भी मिथ है, ठीक है।
हम्म, हम्म।
इसलिए कि जब तक बायोप्सी नहीं हुआ तब तक बीमारी डायग्नोस कैसे होगा, कंफर्म नहीं, नहीं डरे, वो ज़रूरी है कंफर्मेशन ऑफ डायग्नोसिस।
यानी बायोप्सी कराने में डरे नहीं लोग।
यदि बीमारी सही बीमारी का पता चलेगा, एक्यूरेट डायग्नोसिस होगा, तभी तो उसका एक्यूरेट ट्रीटमेंट होगा।
हम्म, बिल्कुल। अ, एक ये भी मिथ है लोगों के अ, बीच में कि cancer अगर हो गया तो बहुत पैसा का ज़रूरत पड़ेगा, इलाज में बहुत महंगा इलाज होता है, अगर जो गरीब है वो फिर इस बीमारी से बच ही नहीं पाता है। तो सर अ, क्या सच में बहुत ज़्यादा पैसा खर्च होता है, या अगर होता है तो कितना एवरेज में अगर आप बताना चाहें राउंड फिगर में एक लोगों के बीच में, ताकि कोई अगर परिवार में वैसा कोई बीमारी है और वो डर से हॉस्पिटल नहीं आ रहा है तो उनके लिए एक जो है।
हाँ नहीं देखिए, बीमारी जो है खास करके cancer का बीमारी अब ट्रीटमेंट जो है उतना कॉस्टली नहीं रहा है, ठीक है।
हम्म, हम्म,
क्योंकि अधिकांश जो दवा है आपका डी पी सी ओ में है, कीमोथेरेपी के ड्रग्स हैं।
हम्म, हम्म,
इसके अलावा पेशेंट को और भी सपोर्ट मिल जाता है, जैसे आयुष्मान भारत यदि कार्ड है, ठीक है, तो गवर्नमेंट की तरफ से भी मदद मिलता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
बहुत सारे एन जी ओ है वो भी मदद करता है। या हमारे पास जो पेशेंट आते हैं इसके पास कुछ नहीं है, उसको भी हम लोग डिस्काउंटेड रेट पे ट्रीटमेंट दे देते हैं, या फ्री कंसल्टेशन दे दिया, दवा भी जो है उसको डिस्काउंटेड रेट पे दे दिया, या बेड चार्ज फ्री कर दिया।
करते हैं आप लोग। हम्म, हम्म,
तो इलाज जो है कि होना चाहिए, ठीक है।
हॉस्पिटल आना चाहिए लोगों को।
हाँ, हॉस्पिटल आना चाहिए, इलाज कराना चाहिए। इसलिए यदि आप इलाज नहीं कराएंगे तो, तो फिर तो उसमें कोई चांस नहीं बनता।
बिल्कुल बिल्कुल
यदि आप ट्रीटमेंट कराते हैं तो क्योर होने का चांस रहता है, ठीक है।
चांस। चलिए, तो हमने कोशिश की है कि अ, cancer से संबंधित जो भी सवाल आप लोगों के जहन में चल रहा होगा उसका जवाब सर से लिया जाए। सर का नाम रिडू शर्मा है, magadh cancer center के फाउंडर हैं और मेरा नाम राकेश कुमार तिवारी है। आप prayas news पे वीडियो देख रहे थे। कमेंट बॉक्स में अगर कोई सवाल रह गया हो तो उसे डाल दीजिएगा, फिर से आके सर से उस सवाल का जवाब लेंगे। शुक्रिया।